हेलो, MISHRA CLASSES की तरफ से सभी को नमस्कार। एक बार फिर क्वेश्चन लेकर के आए हैं और ये क्वेश्चन सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जो भी नीट एस्पिरेंट है। देखिए, आज ट्वेल्थ से आज से शुरू किए हैं पहला चैप्टर रिप्रोडक्शन इन organism. तो देखिए, नो इंडिविजुअल इज इमॉर्टल, कोई भी इंडिविजुअल जीव अमर नहीं है except single celled organism. Single celled organism जो होते हैं अमर हैं, ये कभी भी मरते नहीं हैं। दूसरा question, reproduction is a biological process है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगर क्वेश्चन पूछा जाए क्लोन कैसे होते हैं, तो the term clone is use to describe such morphological and genetically similar individual, मतलब मार्फोलॉजिकली और जेनेटिकली सिमिलर इंडिविजुअल होते हैं टू पेरेंट। नेक्स्ट, कोनिडिया का फॉर्मेशन पेनिसिलियम में होता है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के समय, और बड का फॉर्मेशन हाइड्रा और ईस्ट में होता है, जरूर याद रखना। बल्बिल का फॉर्मेशन किसमें होता है? एग्वाय में होता है, रिप्रोडक्टिव बॉडी है। और लीफ बड किसमें बनती है? ब्रायोफिलम में बनती है। और ऑफसेट का फॉर्मेशन वाटर हाइसिंथ में होता है। ये सब एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के टाइप हैं। और एस्ट्रस साइकिल अगर पूछा जाए तो नॉन प्राइमेट में चलती है, और मेंस्ट्रुअल साइकिल पूछा जाए तो प्राइमेट में चलती है। प्राइमेट के अंतर्गत ह्यूमन, मंकी एंड एप आते हैं। इसके अलावा जितने भी मैमल्स हैं वो सारे के सारे नॉन प्राइमेट में आते हैं, जैसे कुत्ता, बिल्ली, गाय, भैंस एटसेट्रा। नेक्स्ट, मोनोसियस प्लांट कौन कौन से हैं? कोकोरबिट्स और कोकोनट जो है वो मोनोसियस प्लांट है, जरूर याद रखना है। और डायोसियस प्लांट पपाया और डेट पाम है, मतलब इनमें मेल प्लांट और फीमेल प्लांट अलग-अलग होते हैं। और मोनोसियस का मतलब जैसे कुकुम्बर और कोकोनट, मतलब मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट एक ही फ्लावर या एक ही प्लांट पर होते हैं। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे, बहुत इंपॉर्टेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आपको मालूम है सात, सात मई को एग्जामिनेशन है, हंड्रेड परसेंट सभी के एप्लीकेशन फॉर्म भी आ चुके हैं और सभी बहुत सोच समझ करके फॉर्म भरें। और तुम्हें मालूम है ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, पर डे मॉर्निंग 11 ए एम पर ये क्वेश्चन आपके सामने यूट्यूब पर होते हैं, इनकी जमकर प्रैक्टिस करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को अपने अपने ग्रुप पर शेयर कर लें।